नमस्कार दोस्तों, paisatobanega और बन के रहेगा। yesbank 2025 तक 500 रुपये के ऊपर जाएगा। उसके पाँच रीज़न है। नंबर वन रीज़न मैं आपको दे देता हूँ कि yesbank का एफपीओ जब अनाउंस हुआ और उसके बाद जो उसकी लिस्टिंग डेट आई तो करीबन बारह रुपये के आसपास जो प्राइस चली गई, तब मैंने खुद मेरा एक पर्सनल इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, बहुत अच्छी अमाउंट डाल के। तो एक पर्सनल डिस्क्लेमर दे देता हूँ, इससे फ़ायदा ये होगा कि कोई बायस अगर रह, रहेगा नहीं रहेगा तो वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, और ये वीडियो की थोड़ी वैल्यू भी बढ़ जाएगी क्योंकि मैंने खुद इसमें इन्वेस्ट किया है, तो ऐसे ही मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ। दूसरा, yesbank में जितनी भी नेगेटिव न्यूज़ आनी थी, फ्रॉड आना था, स्कैम आना था, जो भी आना था, वो अभी नेगेटिव के जो जितना आना था वो आ चुका है। अभी कोई फंडामेंटली या तो स्टैटिस्टिकली या तो टेक्निकली कुछ उसमें नेगेटिव बचा नहीं है। नंबर तीन, जो प्राइवेट बैंकों ने मिलके, जो पब्लिक बैंकों ने मिलके उसको रेस्क्यू किया है, तो आने वाले टाइम में जब उसकी बैलेंस शीट बनेगी तो वो ट्रांसपेरेंट होगी, उसमें कोई फ्रॉड और स्कैम मुझे दिख नहीं रहा है, उसकी पॉसिबिलिटी बिल्कुल ख़त्म हो गई है। नंबर चार की बात करता हूँ, अगर yesbank कुछ भी ना करे, अगर कुछ भी ना करे, नॉर्मल बैंक की तरह भी परफॉर्म करे, तो भी अभी जो प्राइस लेवल चल रहा है वहाँ से आराम से five times, ten times, fifteen times, twenty times तक वेल्थ बनाने की उसमें हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी है, अगर वो कुछ भी नहीं करे, नॉर्मल ऑपरेशन अपना बैंकिंग चला रहे तो भी। नंबर पाँच, अगर वो थोड़ा सा परफॉर्म कर लेता है तो, तो वेल्थ twenty five times, thirty, thirty five times, fifty times तक बढ़ने के आसार है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि करीबन दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक पाँच सौ रुपये के ऊपर आराम से, उससे ज़्यादा भी हो सकती है, पर मैंने यहाँ पे पाँच सौ रुपये का फिगर लिखा हुआ है। आखिरी बात मैं बताने जा रहा हूँ, पांच बात तो मैंने आपको बता दी, और एक एक दो चीज़ बता रहा हूँ कि जब बात आती है नेगेटिविटी की, जब बात आती है परफॉर्मेंस की, जब बात आती है कई बार वैल्यूएशन की, तो हम क्या करते हैं कि ग्रीन फ्लैग्स ही देखने की ट्राई करते हैं, राइट। हमको रेड फ्लैग्स अच्छे नहीं लगते, पर कई बार पैसा बनाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हम फंडामेंटल एनालिसिस करते रहे, वैल्यूएशन करते रहे, ईपीएस देखते रहे। कई बार जो कंपनी एक ट्रांसफॉर्मेशन फेज में होती है, कई बार काफ़ी सारे रेड फ्लैग्स होती है, और तब जो प्राइस मिलती है उसमें भी थोड़ा सा करेज लेके इन्वेस्टमेंट अगर कर लो तो एक लाइफ टाइम की बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है। तो इन्वेस्टमेंट के थ्रू STOCK MARKET में अगर बहुत बड़ी वेल्थ बनानी है तो करेज भी चाहिए होता है। तो ये अभी एक करेज वाला मामला हुआ। अब बात आती है कि क्या सर हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, तो जैसा एक मैंने पर्सनल डिसीजन लिया है तो मेरे व्यू पॉइंट से लिया है और मैंने आपको पाँच या छः चीज़ उसमें बता दी। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो अगेन आपका एक पर्सनल डिसीजन होगा, बट मैं ये बात बोलूँगा, अगेन करेज वाली बात आ गई कि भाई पूरे इंडिया ने वैसे देखा जाए तो yesbank में कोई बचा नहीं है, राइट। 90, 95%, 97 लोगों ने yesbank में अलग-अलग प्राइस लेवल पे इन्वेस्ट किए हुए हैं। मैं अब तक रुका हुआ था क्योंकि मुझे अब ये लग रहा है कि चांसेस, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट और प्रोबेबिलिटी ऑफ प्राइस मूवमेंट जो बारह तेरह रुपये है उससे उस साइड, मतलब आगे की साइड जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो इसका मतलब क्या है सर, नीचे नहीं जाएगा, नीचे जाने के चांसेस है, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता।
पर आप अपनी वो कैपिटल मत डालो को जो आपको लाइफ और डेथ के लिए आपने सेव करके रखी है। आपके पास कुछ एक्स्ट्रा पैसा पड़ा हुआ हो जो आपको कुछ सालों के लिए नहीं चाहिए, तो इसको एक लाइफ टाइम की बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मान के उसमें डाल जाओ और आगे के कुछ सालों के लिए भूल जाओ। तो बस मुझे यही बताना था। आगे भी इस टाइप के वीडियो पोस्ट करता रहूँगा और मिलता रहूँगा। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए I wish you lots of love and happiness. Thank you, thank you very much.